क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि 90% बिजनेसेस अपने पहले पाँच साल के अंदर ख़त्म हो जाते हैं? क्या ऐसी चीज़ें लोग करते हैं जिसकी वजह से वो सक्सेसफुल नहीं हो पाते? क्यों लोग 20-20 लाख रुपए से भी ज़्यादा की फीस दे के टॉप नॉच एमबीए कॉलेजेस में जाते हैं और क्या सीखते हैं? क्या आपको पता है कि ऐसे कौन से एग्जीक्यूटिव्स हैं जो रॉकेट सिंह बनते हैं और वो तेज़ी से तरक्की कर लेते हैं और कुछ लोग मीडियोकर रह जाते हैं? ऐसे कौन सी ट्रिक्स हैं जिससे बड़ी-बड़ी कंपनीज बड़े-बड़े क्लाइंट्स ले आती हैं और कंपनीज बड़ी-बड़ी स्ट्रेटजीज को एग्जीक्यूट कर लेती हैं? तो ये सब और बहुत कुछ आज आप इस एंटरप्रेन्योरशिप की भगवत गीता की इस वीडियो के अंदर सीखोगे, जो कंटेंट आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगा। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले एक बात आज मेरी मान लेना, क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है और बहुत ही वैल्यूएबल है, तो अपना फ़ोन और जितने भी डिस्ट्रैक्शंस हैं उनको साइड में रख दो और एकांत में जाके कोने में बैठ जाओ और अच्छे से सुनो, because इसको अगर नॉलेज को आपने इम्प्लीमेंट कर लिया, अच्छे से समझ लिया, तो आप अपना बिजनेस, अपने client का बिजनेस और अपने करियर को टेन एक्स कर पाओगे। सिर्फ यही नहीं, अगर इस वीडियो को आप पूरा अंत तक देखोगे तो आपको एंड में मैं एक businessplan Blueprint देने वाला हूं जिसका एक्सेस सिर्फ एमएनसीज और कॉर्पोरेट कंपनीज के पास होता है, जिसकी वजह से वो ऊंचाइयां छूते हैं और वो आप लोगों को मिल रहा है, वो भी एब्सोल्युटली फ्री। तो दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो तुरंत कर लीजिए, ताकि ये जो हमारा एम्पावरिंग डिजिटल इंडिया का मिशन है इसके संग आप जुड़ सकें। दोस्तों, जैसे भगवत गीता हम सबके जीवन को एक सही दिशा और सही रास्ता दिखाती है, वैसे ये वीडियो आप लोगों के बिजनेस और करियर को एक सही दिशा दिखाएगी। आगे बढ़ते हैं। यहां पर मैं मिनी एमबीए की बात कर रहा हूं। पहले थोड़ा सा शॉर्ट में जान लेते हैं कि इसमें हम क्या-क्या जानने वाले हैं। हम कैसे अपना फर्स्ट बिजनेस लॉन्च कर सकते हैं, टिप्स ट्रिक्स जब हम प्लानिंग करते हैं अपने बिजनेस की, क्योंकि हमें पता है prevention is better than cure. तो लोग जो तैयारी नहीं करते ना, वही लॉस में जाते हैं। Solution to business problem and stagnation, जो हम स्टक हो जाते हैं आगे जाके या हम बिजनेस को ग्रो नहीं कर पाते। मीटिंग योर मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स, लोग गोल्स ऑब्जेक्टिव्स तो बहुत बड़े-बड़े बना लेते हैं बट वो मीट कभी नहीं होते। How to grow in this fast paced economy, इस तेजी से बढ़ती इकोनॉमी में कैसे हम अपनी राह बनाएं और कैसे हम इसके साथ साथ तेजी से बढ़ पाएं। अब दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कहाँ से हमें शुरुआत करनी है। तो सबसे पहले आता है एग्जीक्यूटिव समरी।
मतलब अगर आप एक बिजनेस शुरू कर रहे हो, मान लीजिए मैं इसमें एग्जांपल marketingfundas का ले लेता हूँ, जैसे कि मैंने एक कोचिंग का बिजनेस शुरू करा, ठीक है। तो सबसे पहले जब मैं बिजनेस प्लानिंग करूँगा, स्ट्रेटजी बनाऊँगा, तो किन बातों का ध्यान रखूँगा। सबसे पहले हमें क्या करना है, मेरे को अपने बिजनेस की एक समरी प्लान डिज़ाइन करना है, कैप्चर करना है, ताकि अगर कोई मेरे बिजनेस के बारे में जान रहा है, पढ़ रहा है, तो मैं उसकी अटेंशन ग्रैब कर सकूँ और मेरे को खुद अपने बिजनेस के बारे में डिटेल्ड में पता होना चाहिए। कई लोग बिजनेस करते हैं बट उसकी इन डेप्थ नॉलेज उनको खुद ही नहीं होती, जो सबसे बड़ा कारण होता है बिजनेस में नुकसान होने का। साथ के साथ हमें एक्सप्लेन करना है अपने बिजनेस को, उसकी प्रॉब्लम जो हमें सॉल्व करता है हमारा बिजनेस लोगों के लिए, हमारे टारगेट ऑडियंस की, और की फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। तो सबसे पहले हम जब शुरुआत करते हैं, इसमें हम एग्जाम्पल लेंगे marketingfundas का। मान लीजिए marketingfundas को ट्रेनिंग और कोचिंग का अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, ठीक है। तो उसको अपने लिए एक पूरी की पूरी प्लानिंग करनी है, marketingstrategy प्लान बनाना है। तो उसके लिए सबसे पहले रिक्वायरमेंट क्या है, एक एग्जीक्यूटिव समरी। एग्जीक्यूटिव समरी क्या होता है, मेरे बिजनेस के बारे में डिटेल्ड नॉलेज जो मेरे को पता होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि हर इंसान जो बिजनेस करने जा रहा होता है उसको अपने बिजनेस का इन एंड आउट पूरा पता होना चाहिए, तो उसकी एक ब्रीफ में समरी होनी चाहिए। साथ के साथ जो मेरा बिजनेस है, तो जो मेरे पोटेंशियल कस्टमर्स हैं या जो मेरी टारगेट मार्केट है, उनके कौन-कौन से पेन पॉइंट्स हैं, प्रॉब्लम्स हैं, जिसके सॉल्यूशंस उनको हमारी कंपनी से मिलेंगे। साथ के साथ हमारे गोल्स क्या हैं, फाइनेंशियल गोल्स क्या हैं। फाइनेंशियल गोल्स का मतलब ये नहीं होता हमारे पास कितना प्रॉफिट आएगा, साथ के साथ कुछ नंबर्स भी होते हैं कि हम कितने लोगों को हेल्प करेंगे, कितने लोगों को इससे बेनिफिट होगा, ऐसी बहुत सारी चीज़ें। तो आपको अपनी कंपनी की एक एग्जीक्यूटिव समरी बनानी है अपने खुद के लिए, और कल को आपके बिजनेस के बारे में कोई ऑनलाइन पढ़ रहा है, जानना चाहता है, तो उसको क्लियर क्लैरिटी आए आपकी कंपनी के बारे में और उसके विजन के बारे में। अब हम जब सेकंड स्टेज पे आ, सेकंड पॉइंट पे आते हैं, जब हमने एक अच्छे से अपनी समरी बना ली, उसके बाद हमें क्या करना है, सिचुएशन एनालिसिस। अब दोस्तों सिचुएशन एनालिसिस क्या है, कोई कंपनी हो सकता है एक स्टार्टअप है या कोई पर्सन कंपनी स्टार्ट करने जा रहा है, उसको प्लान कर रहा है, या ऑलरेडी कोई कंपनी 2-3 साल से रन हो रही है और कोई कंपनी स्टैब्लिश्ड कंपनी है, बट हर कंपनी और ग्रो होना चाहती है और ज़्यादा मार्केट कैप्चर करना चाहती है। तो सेकंड स्टेप में उसको अपनी करंट सिचुएशन एनालिसिस करनी है कि प्रेजेंटली उनके इंटरनल फैक्टर्स क्या हैं, एक्सटर्नल फैक्टर्स क्या हैं, क्या उनके पास पॉजिटिव है, क्या उनके पास नेगेटिव है, क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेसेस हैं। और इसके अंदर मैं आपको अब बेहद इंपॉर्टेंट चार मेन पॉइंट्स बताने जा रहा हूं। जब सिचुएशन एनालिसिस आप करो तो आप इन पॉइंट्स के बेसिस पे ही करोगे, क्योंकि हर इंडिविजुअल को पता है कि उसका मतलब पॉजिटिव क्या है, नेगेटिव क्या है, और उसको अपनी कंपनी के बारे में पता होता है, नहीं तो आप उसके ऊपर और रिसर्च करो। तो दोस्तों, जब आपको अपनी सिचुएशन एनालिसिस करनी है तो करनी कैसे है? पहला है मैक्रो एनवायरनमेंट। मैक्रो एनवायरनमेंट के अंदर इकोनॉमी, गवर्नमेंट, लॉ, टेक्नोलॉजी और कल्चरल भी आता है, इकोनॉमिक भी आता है। मैक्रो एनवायरनमेंट क्या है कि एक कंपनी का जो ब्रॉड एनवायरनमेंट भी इसको बोला जाता है मैक्रो एनवायरनमेंट के साथ साथ, कि अगर एक कंपनी बिजनेस शुरू करने जा रही है तो मान लो अगर मैं इंडिया के अंदर हूँ तो इंडिया में मैं किन किन शहरों के अंदर करूँगा बिजनेस, ठीक है। फिर वहाँ पर किन डेमोग्राफिक्स को मेरे को टारगेट करना है, वहाँ पर मेरे प्रोडक्ट के लिए परचेजिंग पावर है कि नहीं है, ठीक है। और ये तो हो गया कोचिंग की बात। मान लो अगर आपका एक ऐसा प्रोडक्ट है जो सिर्फ बच्चों के लिए बना है, किड्स के लिए बना है, तो उसके हिसाब से आपको वो स्टेट्स कैप्चर करने पड़ेंगे, वो कंट्रीज कैप्चर करनी पड़ेंगी। या अगर आपका ऐसा प्रोडक्ट है जो स्पिरिचुअल है, ठीक है, किसी पर्टिकुलर रिलीजन से कनेक्ट करता है, तो आपको उसके हिसाब से वो स्टेट्स या वो लोग देखने पड़ेंगे जो उस रिलीजन में जहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग होते हैं। तो इस तरीके से जो मैक्रो एनवायरनमेंट होता है इकोनॉमी के हिसाब से कंट्री की या स्टेट की, गवर्नमेंट के हिसाब से, वहाँ के लॉज, वहाँ के लीगल पॉलिसीज, पॉलिटिकल, वहाँ के जो फैक्टर्स होते हैं, टेक्नोलॉजी और इकोलॉजिकल मतलब एनवायरनमेंट फैक्टर्स को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तभी एक बिजनेस प्लान कर पाता है कि मेरे को कहाँ पर ज़्यादा पोटेंशियल है कि मेरा बिजनेस ग्रो कर सकता है। अब हम बात करते हैं मार्केट एनालिसिस की। तो दोस्तों, बिजनेस करना है तो अपने मार्केट के बारे में पता होना चाहिए। तो यहाँ पर मार्केट का साइज क्या है कि मतलब मान लीजिए हमारी मार्केट, जैसे Marketing Fundas को लग, ने एनालिसिस करा कि इंडिया के अंदर अभी दस हज़ार करोड़ की मार्केट है डिजिटल मार्केटिंग की आने वाले पंद्रह साल के अंदर, ठीक है। तो जो भी हर कंपनी का एक मार्केट साइज होता है ना, हर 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 मार्केट का, क्योंकि उसको पता है कि मेरी कम, मेरी जो इंडस्ट्री है सौ करोड़ की है, मेरी कंपनी जो इंडस्ट्री है हज़ार करोड़ की है, उसके हिसाब से एक मार्केट साइज का एक आपको आइडिया लेना है। उसके बाद मार्केट का ट्रेंड क्या चल रहा है, because her business और ऑडियंस ट्रेंड के हिसाब से चलते हैं, तो आपको ट्रेंड्स पता करने हैं। उसके लिए बहुत सारी साइट्स हैं, सोशल मीडिया है, सर्च इंजन हैं, लोग क्या सर्च कर रहे हैं, किसके बारे में बात चल रही है, तो ट्रेंड्स आपको पता करने हैं। मार्केट प्रॉफिटेबिलिटी कि आपके बिजनेस के अंदर क्या मार्जिन्स हैं, क्या क्या एक्सपेंसेस हैं, कितनी प्रॉफिटेबिलिटी है, वो आपको देखना है। साथ के साथ डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स, अगर आपका प्रोडक्ट है, सर्विस है, तो किस तरीके से लोगों तक पहुंचेगा, उसके लिए क्या क्या डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स, नेटवर्क और लोग आपको चाहिए, ठीक है। साथ के साथ की सक्सेस फैक्टर्स, कि वो ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं आपकी कंपनी में या कौन सी चीज़ें हैं जिनको आप ध्यान में रखोगे जो आपके सक्सेस का कारण बनेंगे। तो ये सब चीज़ें आपको लिस्ट करनी है। दोस्तों, जो बड़े-बड़े बिजनेसेस हैं ना, वो बड़े-बड़े मार्केटिंग प्लान्स के ऊपर चलते हैं। और ये मार्केटिंग प्लान जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, इस पे जो बड़े-बड़े मैनेजमेंट के लोग होते हैं वो as a worker, as a labour काम नहीं करते, वो इन्हीं चीज़ों के ऊपर, स्टैट्स के ऊपर और इसी नॉलेज के बेसिस पे बड़े-बड़े प्लान्स बनाते हैं, फिर उनकी टीम उसको एग्जीक्यूट करती है, तब बिजनेसेस बड़े बनते हैं और एग्जीक्यूट हो पाते हैं।
अब हम बात करते हैं स्वॉट एनालिसिस की। तो स्वॉट से ही पता लगता है एस मतलब स्ट्रेंथ, ओ मतलब सॉरी डब्ल्यू मतलब वीकनेस, अपॉर्चुनिटी ओ और टी मतलब थ्रेट। तो हर इंडिविजुअल और हर कंपनी को अपनी स्ट्रेंथ पता है, अपनी वीकनेस पता है, क्योंकि वो इंटरनल फैक्टर्स हैं। और जो अपॉर्चुनिटी थ्रेट है वो एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं। हर कंपनी, हर इंडिविजुअल जानता है कि अगर वो किसी इंडस्ट्री या मार्केट के अंदर आ रहा है तो उसमें उसके पास क्या अपॉर्चुनिटीज है जिसकी वजह से उस, उस मार्केट के अंदर आ रहा है, और ऐसे क्या थ्रेट है जिसकी वजह से उसके बिजनेस को प्रॉब्लम हो सकती है या मतलब आगे चल के उसकी ग्रोथ रुक सकती है, तो उसको उसके लिए भी प्रिपरेशन करनी है। तो ये है बेसिकली स्वॉट एनालिसिस। अब है कंज्यूमर एनालिसिस। तो जो कंज्यूमर्स हैं, जो एक्चुअल में आपके प्रोडक्ट या सर्विस को कंज्यूम करेंगे, खरीदेंगे, तो वहाँ पर उसका साइज क्या है मार्केट का, उसका डेमोग्राफिक्स क्या है, मतलब उनकी एज क्या है, पर्टिकुलर जेंडर है। मान लो किसी का फीमेल से रिलेटेड प्रोडक्ट है तो उनका डेमोग्राफिक तो फीमेल ही हो गया ना, और उसमें भी अगर मान लो कि एक पर्टिकुलर एज ग्रुप है फीमेल्स का जो उनका आ, मतलब टारगेट ऑडियंस है, तो वहाँ पर उनकी एज ग्रुप भी आ गया उसके अंदर, ठीक है। फिर बाइंग एक्सपेक्टेशंस, ठीक है, मतलब बाइंग एक्सपेक्टेशंस क्या है, बाइंग मोटिवेशन क्या है, परचेजिंग प्रैक्टिसेस क्या है, ये बारीक छोटी छोटी चीज़ें जो आपको रिसर्च करके और ज़्यादा बहुत सारे आर्टिकल्स होते हैं, बहुत सारे ब्लॉग्स होते हैं, बहुत सारी बुक्स होती हैं, ठीक है, आपकी इंडस्ट्री से रिलेटेड इंटरव्यूज़ हो गए, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ों को जब तक आप पढ़ोगे नहीं, मेहनत नहीं करोगे, एनालाइज नहीं करोगे, तो आप कैसे स्टैट्स निकालोगे। तो जो जितनी मेहनत करके स्टैट्स निकालेगा वो उतने ही बेहतर और प्रॉफिटेबल बिजनेस की प्लानिंग कर पाएगा। तो अब हम हमारी मार्केट, जो हमारे ऑडियंस हैं, जो हमारे कस्टमर्स हो सकते हैं, प्रॉस्पेक्ट्स हैं, उनके बारे में सब कुछ जानेंगे, व्हाटएवर जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिल सकती है, बिकॉज वो बेहद ज़रूरी है हमारे बिजनेस के लिए। तो यहाँ पर जैसे सबसे पहले है मार्केट नीड्स। मार्केट नीड्स क्या है, लोगों की डिज़ायर क्या है, वो क्या चाहते हैं, ऐसी कौन सी अनमेट नीड है जो उनकी पूरी नहीं हुई। अगर हमने वो जान ली कि ये चीज़ है जो लोगों की प्रॉब्लम है, ये लोग चाहते हैं, और वो हमने अगर पूरी कर दी तो आप बन सकते हो अमीर। तो दोस्तों नीड्स जानना अपने ऑडियंस की बेहद ज़रूरी है। अब ये जो पॉइंट है ये मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा लोग इसी को इग्नोर करते हैं, मार्केट ट्रेंड। अब इसका एक बेहद बढ़िया एग्जांपल मैं आपको देता हूं, क्योंकि आप सबको पता है हम एक खुद एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है, पंद्रह साल से काम कर रहे हैं, देश विदेश में बहुत सारे बिजनेस को हम डिजिटल मार्केटिंग और मार्केटिंग की सर्विसेज देते हैं। अब दोस्तों मेरा एक client था, प्रोटीन की इंडस्ट्री के अंदर उनका काम था। वो क्या करते थे, वो उनकी ना सेल या आरओआई ज़्यादा आता नहीं था, वो दो साल से लगातार लगे हुए थे। वो क्या करते थे कि एक किलो का प्रोटीन लो पचास परसेंट ऑफ, दो किलो को लो अस्सी परसेंट ऑफ, या प्रोटीन के डब्बे के संग एक शेकर दे दिया। अब दोस्तों ये चीज़ें ट्रेंड में थी, बट कई साल पहले वो ट्रेंड के संग बदले नहीं। अब हुआ क्या वहां पर कि जब वो मेरे पास आए तो हम हमने उनको ये क्लियर करा कि आपको ट्रेंड के हिसाब से चलना पड़ेगा। तो हमने उनको वैल्यू create करना सिखाया, कैसे आप वैल्यूएबल ऑफर, कैसे आप अपने प्रोडक्ट के संग नई वैल्यू दे सकते हो, तो client खिंचा चला आएगा। दोस्तों दस गुना से भी ज़्यादा आरओआई उनकी हुई थी अगले एक साल के अंदर, और उन्होंने ये बिजनेस टॉप पे पहुंचा दिया, अपनी इंडस्ट्री के नोन कंपनीज में से एक हो गए। तो ट्रेंड को फॉलो करा, ठीक है। अगर आप ओल्ड तरीके से चलते आओगे तो आप नए ज़माने को मैच नहीं कर पाओगे। तो ये तो हो गए ट्रेंड्स के बारे में। अब हम बात करते हैं मार्केट ग्रोथ। तो दोस्तों जब मार्केट ग्रोथ की हम बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा बिजनेस आप कर रहे हो, उस बिजनेस में कहाँ ग्रोथ है, कैसे ग्रोथ है। अब इसका मैं आपको दोस्तों एक कहावत है, आप सबको पता होगी कि जिस रास्ते से भीड़ निकल जाती है तो दोस्तों वहां ना सिर्फ धूल मिलती है। तो जो बिजनेस में ऑलरेडी सब आके काम कर रहे हैं, जो ऑलरेडी सेचुरेट हो चुका है, तो वहां पर आप क्या तो बिजनेस अपॉर्चुनिटीज ढूंढोगे और क्या वहां से आप पैसा कमाओगे। क्या यही गलती आप तो नहीं कर रहे? अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। अब है स्वॉट एनालिसिस। तो स्वॉट एनालिसिस जैसे मैंने आपको बताया था, strength, weakness, opportunity, threat threat, उसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी इस वीडियो की शुरुआत में एक्सप्लेन कर चुका हूं, तो उम्मीद करता हूं वो आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। दोस्तों अब हम बात करेंगे कंपटीशन के बारे में। तो दोस्तों कंपटीशन और कॉम्पिटिटर्स को ना लोग नेगेटिव तरीके से लेते हैं, जबकि सबसे पॉजिटिव चीज़ तो यही है बिजनेस के अंदर। अगर आपके कॉम्पिटिटर्स नहीं हैं तो आप कैसे आगे बढ़ोगे, कैसे आप बेहतर प्रोडक्ट्स लेकर आओगे, कैसे लोग आपको डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंशिएट करेंगे। और इसके अंदर एक बात का ध्यान रखना, हमेशा अपने कॉम्पिटिटर्स पे नज़र बना के रखना, क्योंकि वहाँ से आपको पता लगता है वो क्या कर रहे हैं, किस तरीके से कर रहे हैं, क्या नया लेकर आ रहे हैं, और वहाँ पर आप वो गैप फाइंड आउट कर सकते हो कि वो ऐसा क्या है जो कस्टमर्स को ऑफर नहीं कर रहे जो आप कर सकते हो, ताकि आप एडवांटेज ले सको और कस्टमर्स बना सको। अब बात करते हैं हम प्रोडक्ट ऑफरिंग। अब दोस्तों प्रोडक्ट ऑफरिंग क्या है? हर एक प्रोडक्ट के फीचर्स होते हैं, उसके आ, कुछ जो सॉल्यूशंस वो प्रोवाइड करता है अपने कस्टमर्स को, तो उसके साथ साथ ना आप एक अच्छा ऑफर प्रोवाइड कर सकते हो। ऑफर क्या है, ऑफरिंग क्या है? अ सेट ऑफ बेनिफिट्स जो एक ब्रांड अपने कस्टमर्स को देता है, वो अपने प्रोडक्ट के साथ साथ कुछ टेंजिबल इनटेंजिबल प्रोडक्ट्स या सर्विसेज मिला के एक अच्छा ऑफर बना सकता है। जैसे कि मान लीजिए कि आ, मेरे को एक मूवी देखनी है, चार टिकट्स बुक करनी है, मैं बुक माई शो पे भी ढाई सौ रुपये की टिकट है, पेटीएम पे भी ढाई सौ रुपये की टिकट है, बट पेटीएम पे पाँच रुपये कैशबैक पर टिकट मिल रहा है, तो वहाँ पर बीस रुपये का एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल रहा है, तो मैं वहाँ चला जाऊँगा, ठीक है।
और इसके साथ साथ कुछ कंपनी सेम प्रोडक्ट्स देती हैं बट दूसरे की ऑफरिंग बेहतर होती है, कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स होते हैं तो वहाँ पर कस्टमर मूव हो जाता है। इसके साथ साथ सिर्फ पैसों की बात नहीं होती। मान लीजिए मैं एक रेस्टोरेंट में गया, दोनों का खाना बहुत ही बढ़िया है, प्राइस भी सेम है, बट एक जगह मेरे को साइकोलॉजिकल बेनिफिट लगा कि वहाँ पर मेरे को अच्छे से ग्रीट करा गया, सर्विस अच्छी दी गई, ठीक है, अच्छे से आ, हमारी प्रॉब्लम को सुना गया या हमसे सजेशन फीडबैक लिया गया, तो अगली बार खाना दोनों का ही अच्छा है, बट एज किसको मिला, जिसने मेरे को साइकोलॉजिकल जहाँ पर मेरे को बेनिफिट मिला। तो इस तरीके से आप बेटर ऑफरिंग से आप जो मार्केट लीडर्स हैं उनको भी पछाड़ सकते हो, और ऐसा होता है, और स्पेशली डिजिटल दुनिया के अंदर। अब हम बात करते हैं की टू सक्सेस। दोस्तों, हम चाहे कितनी भी मेहनत कर लें बट कुछ बातों का ध्यान बिना रखे हम आगे बढ़ ही नहीं सकते, कभी तरक्की नहीं पा सकते। जिसमें से हमें हमेशा बिजनेस में अनएक्सपेक्टेड कुछ भी ऊपर नीचे अप एंड डाउन आते हैं उनके लिए प्रिपेयर रहना पड़ेगा। उसके साथ साथ हमें अपनी पिछली मिस्टेक से सीखना पड़ेगा, उसके साथ साथ पेशेंस रखना पड़ेगा, परसिस्टेंस मतलब दृढ़ हमें रहना पड़ेगा। हमें मतलब कुछ हम डाउन्स देख रहे हैं, लॉस देख रहे हैं और हम एकदम से हाथ ऊपर खड़े कर लें, छोड़ दें, बैकआउट कर लें, ऐसा नहीं चलेगा। इवन एज अ इन्फ्लुएंसर भी मैंने बहुत सारी चीज़ें देखी हैं कि बहुत सारे लोगों ने हमारे संग शुरुआत करी, अलग-अलग हमारे कॉम्पिटिटर्स थे, पर बहुत सारे लोगों ने बैकआउट कर लिया बिकॉज कंसिस्टेंसी तो बिजनेस हो, जॉब हो, करियर हो, फ्रीलांसिंग हो, दुनिया की हर चीज़ हो, चाहे अगर आपको बॉडी बिल्डर बनना है तब भी, तो दोस्तों वहाँ पर आपको कंसिस्टेंसी और वहाँ पर डटे रहना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको रिस्क लेना पड़ेगा, ठीक है, और आपको मार्केटिंग सेल्स के अंदर नो बोलना सीखना पड़ेगा। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे बिजनेस में आने वाले कुछ क्रिटिकल इश्यूज के बारे में जिनको आपको फेस करना पड़ेगा। हर बिजनेस को issues time to time face करने होते हैं, बट वो इश्यूज क्या हैं जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहला जो मैंने आपको पहले भी इस वीडियो में बताया, अनसर्टेनिटी ऑफ फ्यूचर, कि फ्यूचर में आपके संग कभी भी कोई प्रॉब्लम या दिक्कत हो सकती है, इसलिए उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। दूसरा है मॉनिटरिंग परफॉर्मेंसेस। आपके बिजनेस के अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं तो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं उनके ऊपर आपको मॉनिटरिंग, एनालिसिस, डायग्नोसिस करते रहना पड़ेगा। तीसरा है दोस्तों रेगुलेशन एंड कॉम्प्लायंसेस। हर इंडस्ट्री के स्पेसिफिक कुछ रूल एंड रेगुलेशंस होते हैं, गवर्नमेंट के भी होते हैं, इंडस्ट्री के भी होते हैं, कुछ कॉम्प्लायंसेस होते हैं, तो उन पर चेक रखना पड़ेगा कि वो चेंज तो नहीं हो रहे बार बार। उसके अलावा चौथा है competencies and recruiting right people. दोस्तों आपके पास वो टीम होनी चाहिए डिपार्टमेंट्स में जो केपेबल हो उन टास्क को अपने डिपार्टमेंट में करने के लिए, उनको नॉलेज हो उसकी, उनके पास ट्रेनिंग हो और वो उसके लिए बेस्ट लोग हों। पांचवा है हमारी टेक्नोलॉजी। आप अगर इस टेक्नोलॉजी वर्ल्ड के अंदर काम कर रहे हो तो आपकी टेक्नोलॉजी हमेशा अपडेट रहनी चाहिए और उसके संग आपको चलना होगा, उसका सही यूज़ आपको करना आना चाहिए। उसके बाद आता है सिक्स पॉइंट एक्सप्लोरिंग डाटा। दोस्तों डाटा ही एसेट है, डाटा का सही यूज़, डाटा का सही कलेक्शन, डाटा का डाटा को आप आज की डेट में हल्के में नहीं ले सकते। ये एक तरीके की कंपनी की प्रॉपर्टी है।
एसेट है। और दोस्तों लास्ट है कस्टमर सर्विस, जो सबसे इंपॉर्टेंट टास्क में से एक है, बिकॉज हम सब के जो कस्टमर्स हैं, अगर आप अपना एक लॉयल कस्टमर बेस बनाना चाहते हो तो कस्टमर सर्विस पर आपको फोकस करना पड़ेगा। अब बात करते हैं हम मिशन के बारे में। बिजनेस है तो मिशन होगा। मैक्सिमम 90% से ज़्यादा लोगों का मिशन क्या होता है? पैसा कमाना, खूब पैसा कमाना। दोस्तों वो एक आपका बाय प्रोडक्ट हो सकता है, बट कंपनी का मिशन कभी नहीं हो सकता। अगर आपको सक्सेसफुल बनना है तो आपको एक पर्पस, कॉज उसके संग जोड़ना पड़ेगा जिसको आप एज ए ह्यूमन अचीव करना चाहते हो, एज ए कंपनी आप अचीव करना चाहते हो। जैसे Marketing Fundas का मिशन क्या है? इंडिया को डिजिटली एम्पावर करना, वहाँ के लोगों को, वहाँ के बिजनेसेस को, तो वो है मिशन। अगर आप अपने मिशन को बहुत क्लियर रखोगे तो आपको उसको अचीव करना आसान होगा और लोगों को उसको समझना आसान होगा, उसके संग जुड़ना आसान होगा। अब हम बात करते हैं <coughs> मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स के बारे में। अब दोस्तों स्मार्ट ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बात करेंगे। देखिए, आपने एक मिशन बनाया तो उसको अचीव करना है। अचीव करने के लिए ऑब्जेक्टिव्स बनाने पड़ेंगे। ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए स्मार्ट। स्मार्ट से मेरा मतलब है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, एस का मतलब होता है स्पेसिफिक। तो अगर मैंने एक यूट्यूब चैनल बनाया तो उसके अंदर मैंने क्या किया, मैंने एक अपना मिशन बनाया कि मेरे को इंडिया को डिजिटली एम्पावर करना है, बट मेरे को उसके अंदर मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स बनाने पड़ गए कि मेरे को उसमें 10 मिलियन या 1 मिलियन मेरे को वहाँ पर फॉलोअर्स बनाने हैं। तो मैंने अपना स्पेसिफिक कर लिया कि 1 मिलियन फॉलोअर्स। उसके बाद मैंने उसको मेजरेबल रखा। अब मैं ऐसे तो नहीं बना सकता ना सब्सक्राइबर्स या फॉलोअर्स बनाने, ठीक है, बहुत बनाने हैं, नहीं, मेजरेबल 1 मिलियन, 1 मिलियन मतलब 10 लाख, ये मैंने अपना एक ऑब्जेक्टिव बना लिया। उसके बाद अचीवेबल, अब मैं बना लूँ 100 मिलियन तो वो थोड़ा प्रैक्टिकल नहीं है ना, तो इसलिए मैंने अभी 1 मिलियन बनाया जो मेरा पहला ऑब्जेक्टिव है, तो वो अचीवेबल हो। ऐसे आप टारगेट से अपने सामने माउंट एवरेस्ट के पहाड़ मत रख दो जो इम्प्रैक्टिकल हो, क्योंकि हर बिजनेस की, हर इंसान की प्रेजेंट सिचुएशन होती है, ठीक है, उसके पास रिसोर्सेज लिमिटेड होते हैं, तो उसके हिसाब से प्रैक्टिकल ऑब्जेक्टिव्स बनाओ जो आप अचीव कर सको, ठीक है। और रेलिवेंट, तो रेलिवेंसी तो होनी चाहिए कि आप जो ऑब्जेक्टिव्स बना रहे हो और जो आपका मिशन है वो उससे रिलेटेड होने चाहिए, वो ऑब्जेक्टिव आपके मिशन को अचीव करने में कहीं ना कहीं हेल्प करना चाहिए। अब हम बात करते हैं टाइम बाउंड की। एक आपने मिशन बनाया तो एक टाइम फ्रेम भी तो बनाओगे कि इस टाइम तक मैं उसको अचीव करूँगा। एक ऑब्जेक्टिव बनाया छोटा तो उसका भी तो एक टाइम फ्रेम बनाओगे ना कि इसको मैं एक महीने, एक हफ्ते, एक दिन, एक साल में अचीव करूँगा। तो इस तरीके से आपको स्मार्टली ऑब्जेक्टिव्स बनाने हैं और स्मार्टली अचीव करने हैं। अब हम बात करते हैं फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स के बारे में।
Business है तो फाइनेंस है, बिना फाइनेंस के कोई बिजनेस नहीं है, because पैसे से दुनिया चलती है। तो हम हम बात कर रहे हैं कि आप बिजनेस में फोकस करते हो प्रॉफिट्स में और सेल्स में, मगर उसके साथ साथ आपको बिजनेस के अंदर इन्वेस्टमेंट्स और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के ऊपर ध्यान रखना है। इसका अब आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आपको पता है इंडिया के अंदर बहुत सारे स्टार्टअप्स आए, आते जा रहे हैं, बहुत सारे बंद हो रहे हैं। क्यों? Because उनके पास बहुत पैसा तो होता है, इन्वेस्टमेंट होती है, बट वो कैश बर्न कर देते हैं। उनको लगता है कि वो पैसा बर्न करके कस्टमर्स को एक्स्ट्रा बेनिफिट्स दे के बहुत सारे कस्टमर बेस बना लेंगे और लॉन्ग टर्म के अंदर लाइफ टाइम वैल्यू से प्रॉफिट जनरेट करेंगे, बट ऐसा प्रैक्टिकली हो नहीं पाता मैक्सिमम केसेस के अंदर। तो बिजनेसेस हो जाते हैं बंद, स्टार्टअप्स हो जाते हैं बंद। तो इंडिया में आप खुद आप एनालिसिस स्टैट्स निकाल सकते हो गूगल करके कि कितने परसेंट स्टार्टअप्स चल पाते हैं, ठीक है। ये फैक्ट है और गूगल पे है, कहीं पर भी आप देख सकते हो। अब मेन जो फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स हैं वो क्या हैं? जब भी आप एक बिजनेस की स्ट्रेटजी बना रहे हो, प्लानिंग कर रहे हो <coughs> सॉरी, तो वहाँ पर आपको रेवेन्यू का ऑब्जेक्टिव रखना पड़ेगा कि मैं एक साल के अंदर एक करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट करूँगा, बिना उसके तो होगा ही नहीं। कॉस्ट ऑब्जेक्टिव कि जो मेरी कॉस्ट है जी, मेरी 25 लाख रुपए की कॉस्ट आएगी, ठीक है, वो आपने एक अपना ऑब्जेक्टिव रखा है, कम ज़्यादा पाँच दस बीस परसेंट ऊपर नीचे होता रहता है हर बिजनेस के अंदर, तो वो आपको उतना मार्जिन लेके चलना पड़ता है हर चीज़ के अंदर। फिर आपका प्रॉफिट ऑब्जेक्टिव्स कि आपका एक ऑब्जेक्टिव है कि मेरे को अपना 10% प्रॉफिट रखना है फर्स्ट ईयर, फिर अगले साल आप उसको बढ़ा भी तो सकते हो कि अब मैं 15% करूंगा, because company कैसे ग्रो होती है, इनिशियली इतना प्रॉफिट नहीं होता क्योंकि कंपनी की ग्रोथ में हर चीज़ के अंदर पैसा लगता है, ठीक है, और कई बार ब्रेक इवन पे भी मुश्किल से चीज़ें चल पाती हैं, कई बार लॉस भी हो जाता है, बट आपको तो सस्टेन करना है तो प्रॉफिट के भी ऑब्जेक्टिव बनाने पड़ेंगे, उनको अचीव करना पड़ेगा। कैश फ्लो ऑब्जेक्टिव्स, हर बिजनेस की रिक्वायरमेंट है कैश फ्लो, तो वो भी आपको उसकी एक लिमिट और ऑब्जेक्टिव बनाना पड़ेगा ताकि आपके बिजनेस में कैश फ्लो कभी ना रोके। बहुत सारे बिजनेसेस बंद हो जाते हैं, कैश फ्लो होता ही नहीं है। अब हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव्स। इन्वेस्टमेंट्स कितनी स्टार्टिंग में लगानी है, कब लेनी है, कितनी इन्वेस्टमेंट्स आपको आगे चल के और लगानी है, तो उनके भी टारगेट्स और ऑब्जेक्टिव्स आपको सेट करने पड़ेंगे। ये सब जो बातें बता रहा हूँ ना, ये लिखनी पड़ेंगी, इन्हीं की मदद से आप अपनी Plan Sheet बनाओगे, ठीक है। और जो मैं आपको ब्लूप्रिंट दूंगा ना, उस ब्लूप्रिंट को आपको ही फिल करना है ताकि आपके सामने आपकी नॉलेज का एक डाटा निकल के आए कि अच्छा इस तरीके से मैं अब मार्केटिंग की स्ट्रेटजी को अप्लाई करूंगा, एग्जीक्यूट करूंगा, ये है जिसके ऊपर मेरे को प्रैक्टिकली काम करना है, ठीक है। क्योंकि सोच में बनाए हुए जो हवाई किले होते हैं ना, वो हवा में ही जैसी धरा, धरातल पे आते हैं सच के, वहीं धराशायी हो जाते हैं। तो ध्यान रखना इन बात का। कैपिटल स्ट्रक्चर ऑब्जेक्टिव्स, तो कैपिटल स्ट्रक्चर क्या है, कई बारी एक बिजनेस मल्टीपल बिजनेस चला रहा होता है, एक बिजनेस में पैसा ज़्यादा लग रहा है बट प्रॉफिट कम है, एक बिजनेस में प्रॉफिट ज़्यादा है बट वहाँ पर पैसा प्रॉफिट ज़्यादा, पैसा कम लग रहा है। तो कई बार हम अपने दूसरे बिजनेस को चलाना चाहते हैं, वहाँ पर ज़्यादा पैसा उस बिजनेस से निकाल के लगा रहे होते हैं ताकि वो सस्टेन कर जाए, चल जाए। तो इन सब चीज़ों में भी आपको बैलेंस बनाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि हर बिजनेस को आप ऐसा नहीं है कि अपने सारे प्रॉफिट एक बिजनेस को चलाने के अंदर लगा दो, तो वो सब चीज़ों को आपको कंसीडर करना पड़ता है, अपने फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स को स्पेसिफिक बनाना पड़ेगा। अब दोस्तों हम बात करेंगे टारगेट मार्केट्स के बारे में। चाहे आप ऑफलाइन बिजनेस करते हैं चाहे ऑनलाइन बिजनेस करते हैं, टारगेट मार्केट और पोटेंशियल सेगमेंट अगर सही नहीं है तो आप बिजनेस कर ही नहीं पाओगे या आपका पैसा हो जाएगा वेस्ट। तो इसलिए कभी भी आप एड्स चलाते हो, क्यों फेसबुक गूगल में बोला जाता है कि सही ऑडियंस टारगेट करो, सही टारगेट मार्केट चूज करो, बिकॉज अगर सही कंटेंट सही लोगों पे पहुंचेगा ही नहीं तो रिजल्ट आएगा ही नहीं। तो समझते हैं S T P. S T P को आप टी एस पी भी बोल सकते हो, क्योंकि मैं उस तरीके से बात करता हूँ। तो पहले होता है T S P. T S P मतलब टी का मतलब होता है टारगेट मार्केट। अब मान लीजिए मेरे को डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स सेल करना है, तो मेरे को इंडिया में करना है, मेरी टारगेट मार्केट क्या है? इंडिया, ठीक है। तो इंडिया में करना है, मेरी टारगेट मार्केट इंडिया हो गई। अब यहाँ पर आप अपना पोटेंशियल सेगमेंट, हम अब एस की बात करेंगे, सेगमेंटेशन मतलब हाई पोटेंशियल सेगमेंट जो आपको बिजनेस दे सकता है, जो आपका प्रोडक्ट सर्विसेज में इंटरेस्टेड है। तो अगर टारगेट मार्केट तो इंडिया हो गई, मगर सही सेगमेंट ही चूज नहीं करा तो रिजल्ट तो कभी भी नहीं आएगा। तो इसलिए उसके लिए आप डेमोग्राफिक्स, ठीक है, उसके लिए आप अपना जो ऑडियंस है उनके जेंडर के हिसाब से, उनके एज ग्रुप के हिसाब से, एरिया के हिसाब से, इनकम के हिसाब से और इंटरेस्ट के हिसाब से बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिसके हिसाब से आप अपना राइट पोटेंशियल सेगमेंट टारगेट करो, जिसको कहते हैं परफेक्ट ऑडियंस, ठीक है, वो आपको करना पड़ेगा। और तीसरा होता है पी मतलब पोजीशनिंग। अब दोस्तों पोजीशनिंग क्या है, अगर आप एक ब्रांड हो तो आप मार्केट में इस तरीके से उतरो कि लोग आपको, आपकी कंपनी को जाने आपके प्रोडक्ट सर्विसेज के नाम से, और प्रोडक्ट सर्विसेज का अगर कोई नाम ले दे तो उसका आपकी कंपनी का नाम उसके दिमाग में आना चाहिए, दैट इज पोजीशनिंग. मान लो जब हम फरारी बोलते हैं तो हमारे दिमाग में रेड येलो कलर आता है, जूं जूं की आवाज आती है और स्पीड और एक पावर सी आ जाती है, ठीक है। जब हम पोर्शे की बात करते हैं तो एकदम से लग्जरी, अमीर, इस तरीके के हमारे दिमाग में आ जाता है। अब जैसे अगर कोई बात करता है डिजिटल मार्केटिंग तो marketingfundas दिमाग में आता है, marketingfundas तो डिजिटल मार्केटिंग दिमाग में आता है। तो आपको वैसे पोजीशनिंग बनानी पड़ेगी। अब हम बात करते हैं दोस्तों मार्केटिंग टैक्टिक्स। तो अब मार्केटिंग है, मार्केटिंग के अंदर बहुत सारी टैक्टिक्स हैं, मतलब मार्केटिंग में एटीएल एक्टिविटीज है, बीटीएल एक्टिविटीज है और डिजिटल एक्टिविटीज है। क्योंकि मार्केटिंग तो एक प्रोसेस है, मगर वहां पर कुछ एक्टिविटीज हैं जो आपको करनी पड़ेंगी जिसके थ्रू आप अपने प्रोडक्ट सर्विसेज को लोगों तक पहुंचाओगे। तो उसमें एटीएल मतलब अबव द लाइन, बीटीएल मतलब बिलो द लाइन, और डिजिटल एक्टिविटीज लाइक जैसे कि SEO, social media, paid ads वगैरह ये हो गए।
तो एज अ बिजनेस आपको पेन डाउन करना पड़ेगा according to your present situation, according to your budget और मार्केट में क्या चल रहा है, तो कौन सी एक्टिविटी आपको करनी है ऑफलाइन या ऑनलाइन, जिसके थ्रू आप अपने पोटेंशियल ऑडियंस तक कम से कम कॉस्टिंग के अंदर मैक्सिमम रिजल्ट लेकर आ पाओ। अब हम बात करते हैं प्रोडक्ट। एक्चुअल में दोस्तों अब जो हम चार आपको मैं अगली स्लाइड्स में सिखाऊंगा वो क्या है, वो मार्केटिंग के फोर पीस हैं जिसके ऊपर हम ढंग से ध्यान ही नहीं देते। तो फोर पीस शायद हम सब जानते हैं, आप भी जानते होंगे। पहला प्रोडक्ट होता है, दूसरा प्राइस होता है, तीसरा डिस्ट्रीब्यूशन या प्लेस कह सकते हैं उसको, और चौथा कम्युनिकेशन या प्रमोशन कह सकते हैं। अलग-अलग शब्द होते हैं, ये एक्चुअल में फोर पीस होते हैं जिसको प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस, प्रमोशन बोला जाता है। तो अब इसको ना बस ये शब्द नहीं है, फोर पीस नहीं है, इनको डिटेल में समझना पड़ेगा। अब आपको बनाना है एक वैल्यूएबल प्रोडक्ट जो लोग खरीदें, जो लोग खरीदें। तो जब प्रोडक्ट बनाते हैं तो ऐसे ही नहीं आप बना लोगे, उस प्रोडक्ट की वैरायटी, उस प्रोडक्ट के फीचर्स, उस प्रोडक्ट के डिजाइन, उस प्रोडक्ट से रिलेटेड जो भी स्पेसिफिकेशंस हैं उसके ऊपर वारंटीज आपको देनी है, उसके ऊपर कोई गारंटी देनी है, उसके, उस प्रोडक्ट के क्या-क्या वेरिएशंस हो सकते हैं, ऐसी हर एक चीज़, उसकी पैकेजिंग, उसकी डिजाइनिंग, हर एक चीज़ के ऊपर आपको काम करना है इन डिटेल, तभी तो आप बेहतर बनोगे। और अगर आप बेहतर होगे तो ज़्यादा डिमांड होगी और आप ज़्यादा बिकोगे। तो एक वैल्यूएबल प्रोडक्ट सर्विस आपको अपने कस्टमर के लिए बनानी है। अब हम बात करते हैं सेकंड प्राइसिंग। दोस्तों आप प्राइस ना ऐसे ही अपने प्रोडक्ट का या सर्विस का नहीं रख सकते, आपको मार्केट को पूरा एनालाइज करना पड़ेगा, रिसर्च करना पड़ेगा, अपने टारगेट ऑडियंस की पॉकेट्स देखनी पड़ेंगी और उसके हिसाब से आपको एक फाइनल प्राइस बनाना पड़ेगा। उसके ऊपर क्या डिस्काउंट्स दोगे, क्या ऑफर्स दोगे, मीडियोकर्स के लिए क्या आप उसके अंदर, आ, मतलब उसके अंदर मार्जिन्स रखोगे, MRP, discounts, selling price, cost price. उसके साथ साथ आप, आप, आ, आपका अगर प्रोडक्ट बहुत महंगा प्रोडक्ट है तो क्या आप उस पर ई एम आई प्लान दे रहे हो, क्या उसके ऊपर कोई क्रेडिट टर्म्स हैं, तो इस तरीके की चीज़ों पे आपको होमवर्क करना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं दोस्तों हमारा तीसरा डिस्ट्रीब्यूशन, जिसको हम प्लेस भी बोलते हैं, ठीक है, प्लेस। अब प्रोडक्ट है, प्राइस भी फाइनल हो गया, अब हमें पता है कि इसको हमें इंडिया के इन इन जगहों में बेचना है, तो वो प्रोडक्ट अगर ऑफलाइन है तो आपके पास उन स्टोर या शोरूम्स के वहाँ पर आपका प्रोडक्ट प्लेस होना चाहिए, अवेलेबल होना चाहिए। उसके लिए क्या चाहिए, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क चाहिए, मतलब आपको होलसेलर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स, रिटेलर्स, इंटरमीडिएटरीज, ये सब एजेंट्स चाहिए जो आपके प्रोडक्ट को प्लेस करें और पहुंचाएं कोने-कोने तक, ठीक है। तो बिना इसके अगर आप प्रमोशन कर भी लोगे, कस्टमर आ भी जाएगा, वो खरीद भी लेगा और वहां पर आप पहुंचा नहीं पाए, या फिर अगर वो कस्टमर किसी स्टोर पे गया और उसने आपका प्रोडक्ट मांगा और वो वहां पर मिला ही नहीं, तो भी क्या फायदा है सब चीजें करने का। अब हम बात करते हैं दोस्तों कम्युनिकेशन के बारे में।
मतलब प्रमोशन, ठीक है। तो प्रोडक्ट है, प्राइस है, पहुंचा भी देंगे, अब लोगों को बताना भी तो है, और बताओगे कैसे? कम्युनिकेशन चैनल्स के थ्रू, चाहे वो रेडियो है, टीवी है, न्यूज़पेपर है, मैगजीन है, Google ad, Facebook ad, LinkedIn, Twitter, SEO, social media, local activities, auto rickshaw ads, कुछ भी हो, मगर आपको चुनना तो पड़ेगा कौन सी एक्टिविटी चूज करनी है। तो ये सब आपको पता होना चाहिए, डिटेल्ड में होमवर्क करना है, बिना उसके कुछ नहीं होगा। तो अब हम देखेंगे इधर फाइनेंशियल इन बिजनेस। तो जो फाइनेंशियल्स होते हैं ना वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, उनका सही फोरकास्ट करना। तो वही जानेंगे आज हम यहाँ पर। जैसे कि आप देख सकते हो ब्रेक इवन एनालिसिस। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस की प्लानिंग कर रहे हैं, तो आपको ब्रेक इवन का फोरकास्ट करना पड़ेगा। दोस्तों मैं ना आपको एक शब्द बार बार बोल रहा हूँ फोरकास्ट, क्योंकि एग्जैक्टली तो कोई भी नहीं बता सकता बिना बिजनेस में एंटर करे, बिना बिजनेस करे कि कितना प्रॉफिट आएगा, कितना उसके अंदर लॉस होगा या कितना उसके अंदर कॉस्टिंग, बहुत सारी चीज़ें आएंगी। बिकॉज आप बहुत सारी चीज़ों को सिर्फ फोरकास्ट कर सकते हो, बट जब वो ग्राउंड रियलिटी पे आप इंप्लीमेंट करते हो तो चीज़ें बदल जाती हैं। तो इसलिए आपको ब्रेक इवन एनालिसिस करना पड़ेगा कि आपके जो कितना कॉस्टिंग लग रहा है, कितना इसके अंदर आपके एक्सपेंस आ रहे हैं, अदर एक्सपेंसेस क्या हैं, फिक्स्ड एक्सपेंसेस क्या हैं, उसके अलावा आपका प्रोडक्ट कितने लोग खरीद सकते हैं, आप कितनों को बेच सकते हो। तो टोटल आपको एक साल में इतना कॉस्ट आएगा और एक साल के अंदर इतना आपको रेवेन्यू आएगा, तो इतना आपको प्रॉफिट आ सकता है। या फिर आप ब्रेक इवन पे कब तक आ सकते हो कि जहाँ पर लॉस और जो जहाँ पर आपका जो कॉस्ट है और जो रेवेन्यू है वो बैलेंस हो जाए, ठीक है। तो ये हो गया ब्रेक इवन एनालिसिस। ये आपको अपना फोरकास्ट खुद का बनाना पड़ेगा। जैसे कि दोस्तों ये यहाँ पर है सेल्स फोरकास्ट। अब मैं एक डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स लॉन्च करने जा रहा हूँ, मुझको पता है जो मेरा कोर्स है वो पाँच हज़ार रुपये का कोर्स है, ठीक है। और इंडिया के अंदर क्या इतने सारे जो यहाँ पर अभी लोग हैं जो डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हैं ऑनलाइन, तो उनको अगर मैं अपने एड्स रन करूँगा फेसबुक के थ्रू, गूगल के थ्रू, तो मुझे पता है कि इतना मेरे पास सेल्स आ जाएगी कि मतलब मैं एक साल के अंदर कम से कम दस हज़ार लोगों को अपना कोर्स सेल कर दूंगा। अब दस हज़ार लोगों को अगर मैंने अपना कोर्स सेल करा और पाँच हज़ार के हिसाब से मेरे को पर पर्सन रेवेन्यू आया, तो दस हज़ार इंटू पाँच हज़ार ये मेरा टोटल आ गया एक साल का सेल फोरकास्ट की इतनी सेल्स मेरे को करनी है, ठीक है। तो आपको भी तो अपने प्रोडक्ट की और आप कितना उसको सेल कर सकते हो उसकी फोरकास्ट, एक अप्रॉक्स आइडिया आपको पेन डाउन करना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं एक्सपेंस फोरकास्ट। जैसे कि यहां पर आप एक शीट भी देख पाओगे, तो ना दोस्तों कुछ एक्सपेंसेस होते हैं, जब आप कोई भी बिजनेस कर रहे हो तो उसको स्टार्ट करने के लिए भी एक्सपेंसेस हैं, उसको चालू रखने के लिए भी एक्सपेंसेस हैं, स्टाफ एक्सपेंसेस हैं, फिक्स्ड इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, मार्केटिंग एक्सपेंसेस, ऐसे बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं। और बाद में प्रोडक्ट बेचा तो उसके बाद सर्विस, अगर अपने आपको अच्छा कोई प्रोडक्ट है जिसमें आपको अपने कस्टमर को आगे सर्विस भी देनी है तो वो भी एक एक्सपेंस है। तो ऐसे हर एक एक्सपेंस को डायरेक्ट हो या इनडायरेक्ट हो, आपको एक लिस्ट पेन डाउन करनी है, लिखनी है, ताकि उसके आगे आप अपने सारे एक्सपेंसेस करो। मेरा दोस्तों पर्सनल एक रूल है, अगर मेरे को पता है कि एक महीने या एक साल में मेरे नब्बे रुपये खर्च होंगे, ठीक है, फॉर एन एग्जाम्पल, तो मैं उसको सौ रुपये ही लिखता हूँ। और जब मेरे को पता है कि मेरी सेल्स, अगर मेरी सेल्स डेढ़ सौ रुपये की आनी है तो उसको मैं हमेशा एक सौ पच्चीस रुपये ही लिखता हूँ। क्योंकि जब भी आप फोरकास्ट करते हो ना, जो आपको लगता है कि रेवेन्यू या सेल्स आ सकती है उसको थोड़ा सा आप कम करके लिखो, और जो आपके एक्सपेंसेस हैं उनको आप ten to twenty percent exceed करके ओवर करके रखो। इससे क्या होता है, मेंटली ना उतना प्रेशर नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए वहां पर आपने स्कोप छोड़ रखा है, मार्जिन छोड़ रखा है कि अगर आपने जो सेल्स सोची है वो आ गई तो आप प्रॉफिट में गारंटीड आओगे। और अगर आपका जो एक्सपेंस है जो आपने लिखा हुआ है अगर थोड़ा बढ़ भी जाता है तो आपको पहले से ही आप उसके लिए तैयार थे कि इतना एक्सपेंस हो सकता है। तो यहाँ पर हमने अभी तक जाना फाइनेंशियल्स हमारे बिजनेसेस के अंदर हमें फोरकास्ट अपने पहले लिखने पड़ेंगे, उसको पूरी एक लिस्ट बनानी पड़ेगी। अब हम जानते हैं यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हो, control, steps to control process. दोस्तों एक बिजनेस है तो उस बिजनेस के अंदर चीज़ें इंप्लीमेंट होंगी, ठीक है, और उसको कंट्रोल करने के लिए, उसको इम्प्रूव करने के लिए बहुत सारे मेजर्स, बहुत सारे स्टेप्स लेने पड़ेंगे। वही अब हम बात करने वाले हैं सिक्स पॉइंट के अंदर। तो सबसे पहला है इम्प्लीमेंटेशन। हमने प्लानिंग की बात कर ली, हमने प्रोसेस की बात कर ली, हमने सारी बातें समझ ली कि हमें पहले क्या करना है, बाद में करना है, प्लानिंग कैसे करनी है। बट अब वक्त आ गया है इम्प्लीमेंटेशन का, ग्राउंड लेवल पे आके चीज़ों को लॉन्च करने का, एग्जीक्यूट करने का, ठीक है। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हो, कोई भी जब आप स्ट्रेटजी को इम्प्लीमेंट करते हो तो उसको आपको ग्राउंड लेवल पे टेस्ट करते रहना पड़ता है कि कोई भी चीज़, चाहे आप मान लो ऑनलाइन ऐड चला रहे हो, चाहे आप ऑफलाइन कोई एक्टिविटीज़ कर रहे हो, जब भी वो आप ग्राउंड लेवल पे करोगे तो उसमें आपको अलग-अलग तरीके से एक्सपेरिमेंट्स भी करने पड़ते हैं। उनको आपको अलग-अलग कई पर कई कई चीज़ें आपकी काम करेंगी, कई चीज़ें आपकी काम नहीं करेंगी। तो वहाँ से जो आपके ए बी टेस्टिंग हो रही है, जो आपके ट्रायल्स एंड टेस्टिंग चल रहे हैं, उसमें बहुत सारी जगह आपको सक्सेस मिलेगी, बहुत जगह फेलियर्स मिलेंगे। तो उन्हीं को आपको इम्प्रूव करते रहना है। इम्प्लीमेंटेशन एक्चुअल में आपको एग्जैक्ट बताती है कि आपकी जो प्लानिंग हुई है वो कितनी आपने कैलकुलेटिव करी है, कितनी असरदार है, कितने अच्छे से करी है। Because दोस्तों क्या होता है ना, हवाई किले तो हर कोई बना लेता है, बट चीज़ें जब ग्राउंड लेवल पे आती है ना तो हर कोई उसको मैनेज नहीं कर पाता है, इसलिए मैक्सिमम बिजनेसेस फेल हो जाते हैं। अब हम बात कर रहे हैं मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशंस की। तो मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशंस, इसके अंदर एक स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, एक स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए एक कंपनी है तो उसमें सीईओ कौन होगा, मार्केटिंग डिपार्टमेंट कौन देखेगा, सेल्स डिपार्टमेंट कौन देखेगा, क्लाइंट सर्विस डिपार्टमेंट कौन देखेगा, जो आपके हार्डवेयर होता है, जो एसेट्स होती हैं कंपनी की, वो कौन देखेगा, ठीक है। फिर गुड्स, इन्वेंट्रीज, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं। तो आपको अपनी कंपनी में एक स्ट्रक्चर डिफाइन करना पड़ेगा। हर डिपार्टमेंट का एक हेड होता है जो उस डिपार्टमेंट में चाहे लोग हैं चाहे कोई भी काम एक्टिविटीज हो रही हैं उसके ऊपर उसका कंट्रोल होता है। तो ये आप मैक्सिमम बिजनेसेस, मैक्सिमम बिजनेसेस में जो टॉप मैनेजमेंट होता है वो हर बिजनेस को सोचता है कि वो डिपार्टमेंट्स को वो ही हेड कर लेगा, ठीक है, वही सारी चीज़ों को मैनेज कर लेगा। ये सबसे बड़ी गलती है। अगर आपका एक बिजनेस है तो आपको हर डिपार्टमेंट के अलग-अलग हेड्स रखने चाहिए जो केपेबल होते हैं, जो क्वालिफाइड होते हैं, जो ट्रेंड होते हैं उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के लिए, जिनके पास एक्सपीरियंस होता है। तो वहाँ पर लॉस के चांसेस कम हैं, क्योंकि आप ज़्यादा लोगों को कंट्रोल नहीं कर पाओगे, मगर जो डिपार्टमेंट हेड्स हैं उनको तो आप कंट्रोल कर सकते हो ना। तो इसलिए आपकी कंपनी में जो हेड्स हैं वो होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, ताकि आप एफिशिएंटली जितने भी प्रोसेस हैं, सिस्टम है, उनको चला पाओ। अब फाइनली जो हमारे लास्ट पॉइंट है कंटीजेंसी प्लानिंग का, इसका मतलब मैं आपको समझाता हूँ। दोस्तों कई बार नहीं, मैक्सिमम टाइम ऐसा होता है कि जो हमारी प्लानिंग होती है उसके हिसाब से चीज़ें नहीं चल रही होती, ठीक है। तो हमेशा आप अपने बिजनेस के अंदर जब भी प्लानिंग करते हो, कोई भी आप प्लान create करते हो एग्जीक्यूट करने के लिए, तो उसमें आप प्लान करके चलो कि अगर चीज़ें इस तरीके से वर्क नहीं करी और जो हमने रिजल्ट्स एक्सपेक्ट करे हैं वो रिजल्ट्स नहीं आए, तो आप कौन से स्टेप्स लोगे, ठीक है। ये हर जगह है दोस्तों, चाहे आप डिजिटल मार्केटिंग के पेड एडवर्टीजमेंट चलाइए गूगल पे, फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, कहीं पर भी, या आप ऑफलाइन एक्टिविटीज़ कीजिए, सेमिनार्स कीजिए, मीटिंग्स कीजिए, हमेशा आपको वो रिजल्ट्स नहीं मिलते जो आप चाहते हैं। तो आपको अपनी जो आपको लगता है आपने गलतियां करी होंगी या जो मिस्टेक्स हुई हैं उनको आप उनसे सीखिए, उनको आगे आने वाली मीटिंग्स में, सेमिनार्स में या एडवर्टाइजिंग के अंदर इम्प्लीमेंट कीजिए। और जैसे मैंने आपको इससे पहले भी बताया है कि आपको ए बी टेस्टिंग करने, करते रहना पड़ेगा। बड़ी से बड़ी कॉर्पोरेट करती है, अगर आप 10 चीज़ें ट्राई करोगे ना तो उसमें से एक या दो मुश्किल से काम करती हैं, बाकी की सब फेल होती हैं। तो इसलिए इन चीज़ों से डरना नहीं है, बिजनेस है, उसके अंदर प्रॉब्लम्स आएंगी, इश्यूज आएंगे, मगर जो मैं आपको रोड मैप दे रहा हूँ उसके थ्रू आप ज़्यादा कैलकुलेटिव रहोगे, आपके रिस्क के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे, सक्सेस के चांसेस बढ़ जाएंगे। अब फाइनली जो मैंने आपको वादा करा था इस वीडियो के शुरुआत में, मैंने आपको क्या बोला था कि मैं आपको एक ऐसी प्लान शीट दूंगा मार्केटिंग की जो हमने पूरा का पूरा एक फॉर्म के फॉर्मेट में बनाया है। वो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, उस लिंक को आप क्लिक कीजिए, वहाँ पर रजिस्टर कीजिए और फ्री ऑफ कॉस्ट उस ब्लूप्रिंट को आप डाउनलोड कीजिए। अब वो डाउनलोड करने से फ़ायदा क्या है दोस्तों, जितनी सारी चीज़ें मैंने आपको सिखाई है ना, अगर तो आपका खुद का बिजनेस है तो आप उस फॉर्म को डाउनलोड करके एक एक स्टेप को फिल कीजिए, तब आपको पता लगेगा, खुद आप एनालाइज कर पाओगे कि आप अपने बिजनेस के बारे में कितना जानते हो, उसके बारे में आपने कितनी प्लानिंग करी है, आपकी स्ट्रेटजी कितनी सही है, साथ के साथ अपने कॉम्पिटिटर्स वगैरह की हर चीज़ जो बताई है वो उसके अंदर आप लिस्ट कर सकते हो, स्टेप बाय स्टेप, एक एक स्टेप उसके अंदर फॉर्म के अंदर हमने दिया है ताकि आप फिल करो। और जब वो फॉर्म आप फिल कर लोगे उसके बेसिस पे आप अपनी मार्केटिंग की पूरी की पूरी स्ट्रेटजी तैयार कर सकते हो। यही इसी तरीके के फॉर्मेट से बड़ी-बड़ी कंपनियां और कॉर्पोरेट्स अपनी पूरी की पूरी प्लानिंग एक स्ट्रक्चर तरीके से रोड मैप बना के अपने पास रखती हैं। और मान लीजिए अगर आप एक कंपनी हो, आपको अपने क्लाइंट्स के लिए मार्केटिंग करनी है, प्लान्स बनाने, स्ट्रेटजी बनानी है, तो वो फॉर्म जो है वो आप अपने क्लाइंट को भेजिए। क्लाइंट अपनी इनपुट्स और डिटेल्स जो मैक्सिमम क्लाइंट दे सकता है अपनी नॉलेज के हिसाब से और जो डाटा उनके पास है उसके हिसाब से, क्योंकि क्लाइंट को भी बहुत नॉलेज होती है बिकॉज वो एक तो एजुकेटेड तो है ही, उसके साथ साथ उनको अपने प्रोडक्ट इंडस्ट्री की तो नॉलेज है ना, तो वो आप उनसे लीजिए, तो वो फॉर्म फिल करके आपको देंगे। उसके अंदर जो बची हुई चीज़ें हैं वो आप फिल कीजिए ताकि आप अपने क्लाइंट को बिजनेस, अपने क्लाइंट के बिजनेस को और अच्छे से समझें, उसके अच्छे से रिक्वायरमेंट समझें और उसको एक बेस्ट प्लान बना के दे मार्केटिंग का। दोस्तों अगर आप जॉब करते हैं तो उस फॉर्म को आप डाउनलोड कर सकते हैं और जिस प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं, चाहे क्लाइंट के चाहे कंपनी के, ये वहां पर भी यही सेम फॉर्मूला काम करेगा। ये ही वो तरीका है जो मार्केटिंग की दुनिया में स्ट्रेटजी बनाने के लिए यूज होता है, क्योंकि जब तक आपने करेक्ट डाटा एक फॉर्मेट के अंदर नहीं आपने इनपुट करा तो आप कैसे अपनी प्लानिंग बनाओगे और उसको एग्जीक्यूट करोगे। अगर आप लोगों को ये वीडियो वैल्यूएबल लगा, इंफॉर्मेटिव लगा, फॉर्म डाउनलोड कीजिए, वो आपकी आधी से ज़्यादा मेहनत बचा देगा, क्योंकि वो मेहनत हमने आपके लिए कर दी है। तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, पसंद आया तो आई लाइक दिस वीडियो लिखिए कमेंट में, मैं आपको जवाब दूंगा। और दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.